तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे नए वीडियो में। आज जो मैच होने वाला है हमारे लिए जैकपॉट मैच होने वाला है। english t20 blast का ये मैच है, WOR vs not के बीच में होने वाला है आज रात 10 बजे। देखो गाइस, मैंने अपने वीडियो में इतनी एडिटिंग नहीं की है, तो आप वीडियो को देखकर वीडियो को स्किप मत करना, आप वीडियो को एंड तक देखना, प्रेडिक्शन को ध्यान से सुनना, और अगर विनिंग ना हो तो आप अनसब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, क्योंकि इस मैच में हम अल्ट्रा क्लीन स्वीप करेंगे। ऐसी बातें बताऊंगा जो आपको पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बताने वाला, और ट्रम्प प्लेयर भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देखो, एक तरफ वॉर की टीम और एक तरफ नॉट की टीम, दोनों में से स्ट्रॉन्ग, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे वॉर की टीम लग रही है, तो आप फेवर करना कि यही टीम विन हो, और इसके प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, और नॉट के प्लेयर इनबैलेंस्ड टीम है, इतनी अच्छी टीम नहीं है, तो आप इसके सपोर्ट में टीम मत बनाना। मैं अगर बात करूँ प्लेयर्स के स्टैट्स और पिच रिपोर्ट के बारे में, तो देखो गाइज, वॉरकेस्टर में मैच होने वाला है और वॉर का होम ग्राउंड है, और यहाँ का फर्स्ट इनिंग का स्कोर मैं आपको बताऊँ तो 180 तक अगर वॉर की टीम पहले बैटिंग करती है तो 180 रन आराम से बना पाएंगी। अगर नौ नॉट की टीम पहले बैटिंग करती है तो यहाँ से लगभग 155 के आसपास रन बनाएंगी। इस बात का ध्यान रखना। और आज के मैच में नॉट की टीम के ऑल आउट होने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो देखो गाइस, सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से जे क्लर्क सबसे ज़्यादा प्लेयर इसको ले रहे हैं, बट आपके लिए आज के मैच में इम्पोर्टेंट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि देखो इसके सामने होगा टाइलर, टॉम टाइलर, जो कि वॉर का प्लेयर है, 3 बार इसका आउट कर चुका है, सबसे कम गेंद पर सबसे कम रन बनाने दी है। तो सबसे बड़ा रिस्क होगा कि हम इसको टीम में रखें। देखो 92% सिलेक्शन है, ऐसे ही हम किसी प्लेयर को ड्रॉप नहीं कर सकते, बट एक और प्लेयर है जो इसको आउट कर सकता है, और वो है बी डी ओलिवरा, जो कि एक वॉर का प्लेयर है, जो कि एक बी डी ओलिवरा से जे कलर को बच कर रहना पड़ेगा, और यहाँ से टी टाइलर से, टी टाइलर और बी डी ओलिवेरा, इन दोनों से काफ़ी ज़्यादा खतरा है जे कलर को, तो आप इसको अवॉइड करना, टीम में मत लेना। लेकिन इसकी जगह और कोई प्लेयर की बात करूँ तो और कोई प्लेयर है भी नहीं कि आप उनको टीम में लो। देखो जी रोड्रिक 17% सिलेक्शन है, ट्रम्प प्लेयर आज के मैच में बन सकता था, बट नौवें नंबर पर बैटिंग करना आ रहा है, काफ़ी नीचे बैटिंग करना आ रहा है, इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि नॉट के पहले पास इतने अच्छे बॉलर्स हैं नहीं कि वो पूरी टीम को आउट कर सके, तो इसको चांस नहीं मिलने वाला बैटिंग से। और टीम मूड्स टीम मूड्स की बात करूँ तो सातवें नंबर पर बैटिंग करना आ रहा और लेफ्टी प्लेयर है, तो बहुत बड़ा रिस्क होगा, लेकिन हमें ना चाहते हुए भी जे कलर को टीम में लेना पड़ेगा। देखो बैटिंग से फ्लॉप रहने वाला है, ये मेरा प्रेडिक्शन है। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो जब मैच होगा स्टार्ट होगा तब आप देख लेना, लेकिन विकेट कीपिंग से हमें पॉइंट दे सकता है। बाकी के दो प्लेयर के पास अपॉर्चुनिटी काफ़ी कम है, जिसकी वजह से मैं इसको ड्रॉप कर रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से ए हिल्स छप्पन परसेंट सिलेक्शन है, आज के मैच में रन बनाएगा, क्योंकि देखो जो प्लेयर वॉर के वॉर की टीम में था वो प्लेयर आज नहीं खेल रहा है, जो कि अलेक्स हिल को बहुत बार आउट कर चुका है, वो नहीं खेल रहा है, हम इसको आंख बंद करके पिक कर सकते हैं, लेकर चलो। अडम होस, देखो अडम होस फोर्थ नंबर पर बैटिंग करना आएगा, पर आप चाहते हो तो रख सकते हो, बट याद रखना चांस कम है, अवॉइड करने का रिस्क लेना, क्योंकि देखो नॉट के पास इतने ज़्यादा बॉल बॉलिंग से ऑप्शन है नहीं कि ऑल आउट कर सके। ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन विकेट ही लेगा, उसमें भी जैक कॉब आएगा जो कि हमें अच्छी खासी पारी खेलकर आज के मैच में देने वाला है। एम वियाट लेकर चलो, बैटिंग करेगा और ओपनिंग में बैटिंग करेगा, इंपॉर्टेंट रहने वाला है, चाहे बैटिंग फर्स्ट करे और अगर बैटिंग सेकंड करे तब तो आपको पिक करना ही पड़ेगा। W Young W Young third number पर बैटिंग करना आ रहा है, लोग इसको अवॉइड कर रहे हैं, बट आप टीम में ज़रूर लेना। ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है, ये भी हमारे ट्रम्प पिक बन सकता है। अगर मैं बात करूँ जे हाइंस की, देखो जे हाइंस सिक्सटी थ्री परसेंट आज के मैच में सिलेक्शन है, बट इसकी बात करूँ तो फोर्थ नंबर पर बैटिंग करना आएगा। अगर आप चाहते हो तो रख सकते हो, याद रखना बॉलिंग नहीं कराएगा। लगभग दो मैच में इसने अच्छा किया तो आप अवॉइड करने का रिस्क लेना, क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली पिच है, टॉप ऑर्डर के बैट्समैन और स्पिनर फ्रेंडली पिच है, और तो स्पिनर को हम ज़्यादा टीम में रखेंगे। तो इन दोनों को रखने के बाद बात करते हैं नीचे से। देखो ई ब्रुक्स बॉलिंग नहीं कराने वाला, इम्पोर्टेंट भी नहीं है, सोलह परसेंट सिलेक्शन है, मतलब नहीं है हमें टीम में लेने का। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से। देखो बी डी ओलिवेरा सबसे must pick captain vice captain बनाने का आज के मैच में, जो कि जे क्लर्क को अलग ही आउट कर सकता है और बैटिंग ओपनिंग करेगा, सेकंड इनिंग में करें, कैप्टन बनाकर चलो पॉइंट देने वाला है। एम मेंट्रो जर्मनी, क्योंकि देखो बॉलिंग से चार ओवर की बॉलिंग कंफर्म प्लस पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आएगा, इंपॉर्टेंट है। वाइस कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट पिक रहने वाला है। एल जेम्स, देखो एल जेम्स लास्ट मैच में एक ओवर की बॉलिंग कराई थी, छः रन बनाए थे, तो चाहते हो तो रख सकते हो, बॉलिंग से हमें पॉइंट दे सकता है, तो क्योंकि हर मैच में लगभग एक विकेट निकालने का दमखम रखेगा, रख सकते हो या फिर ड्रॉप भी कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ सी हरिसन की, डेथ ओवर में प्लस स्टार्टिंग में बॉलिंग कराएगा, इंपॉर्टेंट रहने रहेगा क्योंकि डेथ ओवर में बॉलिंग करा रहा है और नौवें नंबर पर बैटिंग करना आ रहा है, तो इम्पोर्टेंट तो रहने वाला। जेको देखो भाई तेरह परसेंट सिलेक्शन, लोग इसको अवॉइड कर रहे हैं आज के मैच में। थर्ड नंबर पर बैटिंग करने आएगा, मस्ट भी है, एक या दो ओवर की बॉलिंग कराएगा, जो कि आपको कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ, इम्पोर्टेंट रहने वाला है, लेकर चलो, ट्रंप पिक बनेगा आज के मैच में। बाकी आपकी मर्जी, अगर आपको विन करना है तो आप इसको ट्राई ज़रूर करना। अगर मैं बात करूँ यहाँ से एल पैटर्स वाइट की, देखो पैटर्स वाइट इतना इम्पोर्टेंट प्लेयर तो नहीं है, बट चार ओवर की बॉलिंग कंफर्म, स्पिनर है, विकेट निकालने का दमखम रखता है, बट वॉर की टीम ज़्यादा स्ट्रांग होने के कारण मैं इसको अवॉइड कर रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन से बात करूँ तो देखो एन स्मिथ मस्ट भी के लेकर चलो और ओ स्टिन ए फाइंस, तीनों इम्पोर्टेंट है, बट इनमें से हमें सिर्फ दो प्लेयर को ट्राई करना है और वो मैं दो प्लेयर आपको बता चुका हूँ, ए फाइंस और एन स्पिन। अगर आप किसी प्लेयर को ड्रॉप करना चाहते हो तो, तो वहाँ से आप ऑलराउंडर सेक्शन में तो आप किसी को भी ड्रॉप करने का रिस्क लेना भी मत। बैटिंग सेक्शन से आप ले सकते हो और W Young out of form चल रहा है, थर्ड नंबर बैटिंग करने आने के कारण मैं इसको ले रहा हूँ और स्पिनर भी है। अगर एक पार्ट टाइम बॉलर है, बॉलिंग करा सकता है, बट नॉट की टीम को हम फेवर नहीं करते तो हम इसको अवॉइड कर सकते हैं। उसकी जगह ओलिन स्टोन जो कि डेथ ओवर में और स्टार्टिंग में हमें बॉलिंग करता हुआ नजर आएगा। बाकी देखो बी लिस्नर, यह भी हमें लास्ट ओवर डालता हुआ नजर आएगा, उन्नीसवा या बीसवा, यह भी इम्पोर्टेंट बन सकता है। अगर बॉलिंग फर्स्ट करें तो आप दोनों को लेकर चलना, वरना ओ स्टोन सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। अगर मैं बात करूँ यहाँ से कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, तो देखो कैप्टन तो सबसे मस्ट पिक रहेगा बी डी ओलिवरा। अगर वाइस कैप्टन की बात करूँ तो इसमें कुछ हम चेंजेस कर सकते हैं, या यहाँ से हम एम मोन्टो जर्मी को आप वाइस कैप्टन कर सकते हो, जो कि एक यूनिक पिक होगा। देखो टी टाइलर जैक कलर को आउट करेगा स्टार्टिंग में ही, तो ज़्यादा पॉइंट तो दे सकता है, बट सातवें नंबर पर बैटिंग करना आएगा।
और चार ओवर की बॉलिंग कंफर्म है। लेकिन एम मांटो जर्मी की चार ओवर की बॉलिंग कंफर्म है, प्लस पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आएगा और नॉट के प्लेयर ज़्यादा जल्दी जल्दी आउट होंगे, क्योंकि देखो छः कलर्स और will young दोनों जल्दी आउट होंगे, तो बाकी के प्लेयर एम मंटो जर्मी को आज चांस मिलने के ज़्यादा चांसेस हैं, जिसकी वजह से मैं इसको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो टीम सेव कर लो, कॉन्टेक्ट ज्वाइन कर लो, बाकी मिलते हैं।